है घर्लो स्टुडेंट है पेरिग्यस विडियो में हम लोगों ने इसकॉसन किया था आगी जोलाच कल Sita फटी आधी सारफलिडियों अफटी है इसलेक्सटी तो इसी करम में हम लोगोंने दैम को दिस्कॉस कर लिया रिजर्वा nog उनर्वह को धिक्र 25 खरविया है ठीक है नेक्स्ट हम लोग जो है ब्रिज के बारे में करेंगे तो अब चुकी हाइवेज हम बना चुके और ब्रिज तो ब्रिज हम कहां बनाते हैं ब्रिज का में प्रबश क्या है कि वन पॉइंट और पॉइंट को कनेक्ट करना अब यह रिवर के एक क्रॉस भी बना सकते हैं या फिर आप किसी हाई वे को क्रॉस कर सकते हैं तो यह हमारा ब्रिज का में पर पॉइंट की वन पॉइंट तो अनुद पॉइंट पर हम कनेक्ट हो जाएं ठीक है लेगिन हम को क्या करना है जिएलज कल इन्विस्टिकर्स करना ह किसका बिरिज के साइट का ठीक है तो कुछ जनेरल ट्रायम के बारे हम लोग डिसक्स किये थे जैसे कि टुपोग्राफी अब दिसाइट ठीक है नेक्स्ट टर्म क्या था आपका लिथोलॉजी अब दिसाइट नेक्स्ट जियोलोचिकल कंडिशन आप दी साइट नेक्स्ट क्या था सिस्मिसिटी आप दी साइट ठीक है तो कुछ यह जैनल ट्रम्स थे जिसके बारे मुलों डिसक्स कर रहे थे तो वो सभी पॉइंट्स कहते आपके जो डैम है रिजर्वायर है ठीक है यह सब उसमें काउ ग्राउंड वाटर सोर्सिस तो ग्राउंड वाटर के अपस नडाउं स कारण भी जो है आपका बहुत से फ्रैक्तर क्या हो रहे थे अफेक्ट बट अगर हम ब्रिच की बात करें तो ब्रिच हम लोग देखते होंगे कि mostly जो है आपका plane area यानि terrain पे जो हम बनाते हैं ठीक है बहुत ही कम ऐसे locations हैं जहां पर हिली साइड में ब्रिच को बनाए गया है जो भी ब्रिच बने हैं बहुत ही unique है ठीक है बहुत ही कम है बट क्या है unique है पुरा यानिंग unique है बहुत टाइम लगा है बहुत ज्यादा एक्सपेंसर लगे हैं बट हिल साइड में भी ब्रिच हैं बट अगर हम most आप दी ब्रिच की बात करें तो आप आपको जो है ट्रेन साइट पर आपको ज्यादा देखेगा है ठीक है तो ब्रिच में देखें जो हम जैनल टर्म यूज कर रहे थे वो जैनल टर्म यहां पर उतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि आप जो ब्रिच है आप हर जगा नहीं कंस्टर्ट करते हैं ब्रिच का एक स्पेस्पिक परपज होता है एक स्पेस्पिक यूज होता है आप हर जगे बिना किसी यूज के बिना किसी परपज के ब्रिच को स्टैबलिस करना जो है ठीक नह ही है क्योंकि इसफेश Graham uh बहुत ही कहले जह की complex होते हैं है हैं foundation design हो गया इसके पिलर्स की डिजाइन हो गई ठीक है इसके span का design किस टाइप के बिए दिजंको ले के चलना है ठीक है तो उन सभी के बारे में यहां पर पूरा जो है तो इस्टेटमेंट को पढ़ते हैं ए ब्रिज में भी डिफाइन आज दी स्टॉक्च्चर बिल्ट ओबर रीवर ए ड्राइव वैली लो लैंड और एन एस्टुरी और एनी डिप्रेश्ट पार्ट आप दी लैंड तो प्रवाइड विथ बिट्वें दी तो अपोजिट साइट वाही है वन पॉइंट अनदर पॉइंट को जोड़ना इस इसेंशली एक कम्मुनिकेशन लिंक अने रोड रेलेवे ट्रैक और हाइवे ठीक है ने पार पिर निफड बिट्वें पॉप फ्रीज बिट्वेंट फ्रीज पॉप्रच्ट नेजर इस केन् थे प्रीज अबाटमनन पॉपर साथ बाटमाट यूबट यूएवे पोजब देश्च ।bersव पॉपर पॉपर टोप्रच्ट बिट्स अन अन रिट हैंट डिवे। the geological characters that need to be investigated and thoroughly established are तो ओभाराल अगरम ब्रिज के बारे में बात करें तो ब्रिज को stable कौन करता है foundation और foundation ब्रिज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपका टोटली डिपेंड करता है इन पॉइंट्स पे की आपका देफ्स अब दी बेड्रोक कैसा है कि अगर उस वाइल में स्वाइल का क्रेक्रिक्रिस्टिक कुछ पोरस है तो से रह रहा है जाई से बाता ब्रिज बनाएंगे तो रीबर के एक रोस बना है तो बना रहे हैं आप इस्टेट्मेंट पढ़े हैं कि इस्ट्रक्चर्ट बीट ओभर है रीबर तो ओभर हम बिल्ट कर रहा है रीबर के तो कुछ ऐसे उसके जो है पॉलम्स होंगे पीलर्स होंगे जो आपका रीबर में भी इनक्लूटेड होंगे रीबर पे भी जो है हम पार रह चैंट नहीं क्या है सब्सक्राइब पनाएंगे के क्लाईटर कोई कॉछ वीर्चERS में गस्तरक्ट करेंगे तो उसकेस में क्या है कित ही आपको क्राइब कंई कंटर्स करें कि अगर रीबर के बीच में कोई हम यापीलर है तो उस व्हयर्ट कंट में नोख इंप्पर्टेंट तो यहां जरूरी है फांडेशन बहुत ही इस्टेबल बनाते हैं तो इस पॉइंट को देखे कह रहा है कि देफ्ट बेड़ो कं आप जो फॉझ्टेशन बनाएंगे यह जो कॉलम यह फिलर बनाएंगे ठीक है तो वहां का जयुद के कंडिशन देखिए कि वहां पे किस तरह का बेड़ है अगर आपका ओनली स्वाइल है किसी प्राइब कोई रॉक की निचर का कोई वहां पे बेड़ बगरा नहीं है तो आप क्या है कॉंक्रीट का बेड़ जो है बनाएंगे इसका प्रोपर डिजाइनिंग होता उस डिजाइन है नेचर आप डी बेड रॉक ठीक अगर बेड़ राक है उसका फिकल्न प्रोपर्वर क्या है कितने एमाउंट वह इंपर्वियस है जै यह फिर कीतने इस्ट्रेश चक वो कितने area तक कहलेज़ें कि वह spread है वहां बेभी देखें कि जो लचकल उसमें factors क्या है मतलब fold, fold, features, crash के बारे में भी आप जो है पूरा उसको check कर लिजें next point क्या कह रहा है the structural deposition of the rock structural deposition of the rocks का मतलब यह है कि वह sedimentary rock है, igneous rock है कि metamorphic है अगर igneous या metamorphic rock है it's good कोई problem नहीं है आप जो है अपना procedure start कर सकते हैं bridge को बनाने का ठीक है कोई problem नहीं होगा अगर वो sedimentary rock है तो आप उसको properly check करिए क्योंकि इसके पहले भी हम डिसक्स कर चुके है कि इस एड़एंटर रॉक में क्या है जो joints लेयर या इस्टेटा की हम बात कर रहे हैं उसमें cementing property ठीक से अग्ट नहीं कर पाते हैं यानी बीच में जो आपको लेयर दिख रहे हैं वह आपस में जो है क्या है क्याइसिबली या एदेसिबली जो है कह लिजे कि वह strictly बाउंड नहीं होते हैं तो उस case में क्या भी यह तीनों point को जो हम details discuss करेंगे तो यह देखिए यह टाइप सब ब्रिज हैं ब्रिज के इन इन तरुकों से हम जो इनको बना सकते हैं यह आपका प्रस ब्रिज है आर्च ब्रिज बीम ब्रेज टाइड आर्च ब्रीक सस्पंसंड ब्रीज कंटि लिवर ब्रीच केबल इस्टेड ब्रीच तो आपके पास लगबग साथ प्रकार के ब्रिच ब्रिच हैं तो इन सभी में क्या है different type की जो है आपको foundation के requirement होगी देखे हम फांडेशन पर जोड़ रहा है क्योंकि इसमें क्या है most important foundation ही होता है पूरा आपका लोड क्या है जो भी इस पैन पर यहां इस पैन पर जो भी आपको लोड रहेगा जो रोलिंग लोड है या इस्टेटिक या डैनेमिक लोड जो भी आपके यह वो सभी कहाँ ट्रासफर हो रहा है इस केबल के थुरू इस कॉलम पर ही तो ट्रासफर हो रहा है तो कॉलम अगर आपका इस्टेबल ने हुआ यानि पाहिए और इसको इस्टेबलटी कॉन देगा झुल बैट कि आपका जो है कने की गीन कॉंप्य Alter's समय के साथी के पढ़ रहा है उसमें हो रहा है फिर क्या हो रहा की रोजन हो तब तो कै आपका जो आपका जो पर पज है ब्रीज बनाने का वह फुल्फिल नहीं होगा आप चाहते हैं कि यह जो बिरिजम बना हैं वह 100 तक जो है रन करें मेबी अगर आप इस पॉंट को इन को अगर आप नहीं करते हैं तो वह भी दस साल पांच साल पंदर साल बाद जो क्रैक जनरेट हो जाएंगे वह भी एक को लाप्स कर जाएं तो टाइप साब ब्रिज के बारे निंदिस्क्राइब को नहीं करना थे हाँ ठीक है हम यह इन तरीके के बिच है आप जो है एस पर आपके कह लिए कि ट्राफिक डेंस्टी ट्राफिक केपैसिटी ठीक है और आपके जो आप सीजनल वैरियेशन हैं इन सभी पॉइंट को कंसीडर करते हुए हम एक पर्टिकुलर टाइप सब ब्रिज को हम सेलेक्ट करते हैं देन उसको हम अप्लाई करते हैं ठीक है ऐसा यह टाइप सब्सक्राइब दिया हुआ है तो यह नहीं कि हमको किसी लोकेशन पर ब्रिज बनाना है तो कोई एनीवन अप्दी अप्रीज गैन फूटाब है तो ऐसा नहीं होता है ठीक है आप तमाम पॉइंट्स को कंसीडर करेंगे ठीक है सिस्टिक पॉइंट अप देखेंग ठीक है नेक्स्ट रहते हैं अब उनी पॉइंट को जो है हम डीटेल डिस्कुसिन करते हैं देफ्ट टू बेद्रॉक अब यह स्टेट्मेंट को पढ़ी है और क्या कहा रहा है देखिए इन मोंस्ट केसे अ मिश्द रिवोड्य वाटर इस कवर्ड ऐएरिंगनिफ टिक फिंग ठीक है रिवाटर वेट क्या है बिलोड़्य वाटर सर्फिस कवड़ंबाई वॉर्ड़ेंग सही होता है of consolidated nature natural deposits of sand gravel and boulders such loose materials loose materials are not safe as foundation for breeze piers for at least two reason पहला रिजन क्या कह रहा है firstly piers placed directly on them would be unstable second is the cover material is liable to be removed due to scoring of river water is scoring scoring होता है yes c o u r ing scoring by river water ठीक है scoring कैसे होता अभी भीकर के साथ समझेंगे as such the pier must be placed on stable foundation preferably of rock under the under a suitable thickness of cover material so that it is safe from score by river water पहला पांट के करें प्याप्य प्लेस्ट रैक्तली on them would be unstable ठीक है डाक्तली कर आप प्लेस्ट कर देंगे बिना रोक को decide किये या फिर कोई आप suitable bedrock बनाए हुए ठीक है तब क्या है वो unstable होगा second के रहा है कि cover material is liable to remove due to scoring by river water scoring कब होता है जब river flow करता है यह सी बातर most of the river flowing nature के होते हैं perennial river है बारहों महीं ने फ्लो करेंगे तो flow करने करते करते क्या है भाई बीच में कोई obstruction आएगा तो इसका scoring होगा ठीक है वही इरोजन ठीक है तो उसको समझिए ऐसे देखे यह आपका river permavirus यह अपर लेयर जो water का है वह यहां पर impact कर रहा देखिए कुछ इस प्रकार का और bottom का लेयर की बाटम का layer जो यहां पर मिट्टी है इसको score कर रही है इसको score कर रही है देखिए पूरा जो है पूरा यह score हो लहें देखिए यह पुतरा कही रोजन हो गया है ठोटरल इत्ना एरिया जो है जो पिलड़ आप लगा है वहाँ का एरिया क्या है वहां कि मिप्टी फूरी जो है इन फाने से एड़ी हो चुके है तो इन सभी पाइंट को देखते हुए अब देखिये आध किया बिछendam आप जो लगा रहे हैं या पीर लगा रहे हैं ठीक है और यह सोच रहे है कि स्टेबल रहेगा बल्ण अब कनीशन दिखिये जो बाटम लेयर का वटर का क्या कर रहा है वह मिट्टी को क्या कर दे से तो फॉंडेशन की नीचे अप्रेल सकॉर बनाएं हूंगे तो यहां से क्राक्स्थ ग्लाप होने स्टाट हो जाएंगे ठीक है तो यह सभी problem है तो इसको tackle out करना है तो इसको tackle out करने के लिए क्लिए क्या है इस foundation को stable करने के लिए कोई bed चाहिए अब या तो बेट आप artificially construct करिये या तो natural bed हो ठीक है आते है next point nature of bedrock it should be kept in mind that three types of loads are to be borne by a pier foundation पहला क्या रहा है compressive vertical compressive vertical load due to weight of bridge area or that area or that of pier material ठीक है compressive load लगेगा है second carry यहer horizontal horizontal loads due to thrust of water are thrust of the water ठीक है यह जो आपको यहाँ पर देखिए यहाँ पर थ्रस्ट लगाएगा ठीक है horizontal thrust लगा रहा है चारो तरफ से हर तरफ से जो है आपका देखिए horizontal thrust बने गा तो यह आपका बात करें तो कुछ इस प्रकार का जो है इसका इस्ट्रेस डायागराम बने गासपे सब्सक्राइब जिस यहां पर शवब जीये कि प्रकार से हां होता है कि थार्ड किया करते डाइनाम को लोड वहीं मूविंग लोड़ डाइनामी कि यहनि आपके वेहिकल्स है consequently the bedrock selected as foundation for the pier must be strong enough to bear the sum total of all these loads ठीक है तो यह सभी point क्या है यहां पर दो point तुम अब इस्ट्रक्श्राल डिपोजीशन के हम बात करें सेकेंड और फस्ट्पॉइंट को आप जहाँ बेड के वारें कि जो आपका पैक है जो ब्रेशका होगा या तो नेचरेल रहें नेचरल आको पास बेड नहीं है तो आटिफीचल आपको करना पर बहेगा ठीक है और और artificially तो artificially हमको create करना पढ़ेगा ठीक है तो structural deposition के हम बात करें तो structural deposition किस प्रकार होगा तो statement को पढ़िए when the bridge sites are located in the zones of seismic activity the foundation are required to be designed for additional seismic load as specified in the code of respective areas सभी पॉइंट के बारे हमने बता है कि types of bridge कैसे decide करेंगे तो यह सब्सक्राइब के बारे हम बात हो गये हैं आपर next आये in the glaciated area special are must be taken to establish the existence of drawn down or buried valley that might be filled by secondary material of most heterogeneous characters similarly the factor of score must never be overlooked ठीक है तो structural deposition क्या है यह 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 आपको जो है रॉक के बर्म बता रहे हैं कि ठीक है अब देखिए structural deposition में क्या होगा कि पहला पॉइंट तो seismic activity बता दिया कि सिस्मिक एक्टिविटी के according हम foundation या ब्रीज को जो है foundation और ब्रीज को दोनों को डिजाइन करेंगे विद रिस्पेक्टिव कोड फिर जो है वहां पर हम देखेंगे की location क्या है वैली है तो जाइट से बात है कुछ पार्ट आप जो है वन एंट टू जो साइड में जो इस टाइप में अगर मालीजिए नैरो गौर्ट टाइप में कुछ है तो आप यहां पर जो है आप ब्रीज बनाना चाहेंगे ठीक है छी बनाएंगे तो समाइट जाइट से बात है रहाँ पी आप जो है लपता है है वनाइंगे टो उस केस में यहां प्रदू परपर्टी को च्क करेंगे और या प्र्पर्टी क्या है इसका इस प्हारी कि मैं तो आप धिशे करके जो है बरिच को यानली स्टैंड भी आनी स् होते हैं जो लेयर्स होते हैं आपसमें ठीक से जॉइंट नहीं होते हैं बाकी जो अधर है इगनियस रोग या मेटमोर्फिक उसमें कोई प्राब्लम नहीं है ठीक है यह एक फिगर यह डिपरेंज करना चाहता है जैसे वहीं चीज़ है ठीक कि अगर आप यह नेच्टरल सब्सक्राइब कम होगी क्योंकि यह आप देखिए एक हाउस के इरिस्पेक्टिव में है ठीक है और यह जो आपका बेट के अब है अब वहीं अगरम ब्रिच की बात करें तो ब्रिच जब आप करेंगे तो कि यह पूरा का पूरा जो है आप यहां पी जो है आप स्वाइल म सब्सक्राइब एप यह को यह कॉन सब्सक्राइब करना पड़ेगा यह था रवैं ठीक है यह तो आपको सब्सक्राइब इस पॉइंट को जोड़ने यहां पर मत इस आइलेंड तर पहुंचने के लिए जो है इतना सारा जो है यह ब्रिज कंस्ट्रक्शन करना पुड़ा कि तो आप इनके कॉलम को देखिए यहां पर फाउंडेशन दिए किस प्रकार बना हुआ है कि स्कॉरिंग को प्रिवेंट करने के लिए तमाम इसमें जो है अरेज्मेंट किये गये हैं मज़ों कि तो बिचिंना में तो प्रकॉग्राफी के कोई खास रह रोल नहीं है HOW दो डिक्कार आघसी को इनको दिक्कत नहीं है घsın गुसलाओं चट्ड़ूजी तो लिटोलोजी को अंतर नहीं है जाहां हमको जरुबद कड़ेगी किस परकार का एरिया है चाहिए वह आपका मांटेनीयस वह चाहिए वहाँ पर है और क्योंट है ऑफिलेज की थे तो इन से पॉइंट को देखने का अज़रत नहीं है आप ब्रीज़ वहां पर पर बना सकते हैं तो थी के अ मिलीन कंडिशन देखते हैं यह पूरा पॉइंट आपका है जो है जविक्वेंट करता है कि सिस्मिसिटी पॉइंट बिडिपेट कर रहा है अपका ठीक है पोरस्टी एंड प्रविल्टी अपधी साइट लोकीशन आप सॉयल के बारे में पुरा इसमें इन्वाल्व है ठीक है ग्राउंड वाटर सोर्स इसमें कोई ज्यादा डिपेंड नहीं करता है ठीक है क्योंकि आप मुस्ट अब दी जो बिरीज आप बनाते हैं आप देखते होंगे वह रिवर के ही ओभर बनाते हैं तो वाटर से कॉंटेक्ट तो हो गई तो देखिए यह कुछ जेनलल टर्म है जिनको जो है ब्रिज के कंस्ट्रक्शन में आपको मेमराइज करना पड़ जाएगा ठीक है बाकी आदा जो टर्म है जैसे हम जो टोपोग्राफिक की बात करे रहे हैं लीथोलोजी जियालोजी सिस्मिसिटी परोस्टी प्रोश्टी स्क्राइब इस डॉप हो सकता है बट कहना आप इसको लॉजिकली सोची अगर टॉपोग्राफियम को नहीं समझ में आ रहा है मालेजी हिली टॉपोग्राफिय और आपको रिक्वार्मेंट है बॉस्ट अब पॉपॉपुलेशन भाई आपको नहीं जाना है तो नहीं नहीं या नहीं कर देंगे नहीं करेंगे इसा नहीं होता है तो इन केस में यानी में टोपोग्राफी या फिर क्या आप रहाँ बिरिज बना रहें तो तमाव मापस में डिजाइन प्रोसीजर और अल्टरनेटी स्थॉइंट करके आप ब्रीज बनाएंगे क्योंकि वहां पर रिक्वाइड है ठीक है जहां पर हमको रिक्वाइड होगी वहां पर ब्रिज जुरूर बनाएंगे इसमें कोई कि तो यह तीन पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट थे इसके बारे में आप जो है देख लिजेगा कि कोई डाउट हो था आप हमसे जो है कॉंटेक्ट कर सकते हैं कि तो इस वीडियो में इतना ही a शी बीडियो को देखने से बहुंँ इस प्निट कर देखेगा आपका जो डπα है रिजर्र bheim का है तो इसका बारे में बात जो हैं बहुत से पॉइंट को में इ Iraq आए टीक है आप हाई वाmar वीडियो का आप ज़रू दिखेगा ठीक है तो आज के वीडियो में बस इतना ही नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नए टापिक के साथ जो है मिलेंगे ठीक है ओके तैंक यू